Get strong.
Hello everybody, welcome to KUMS KITCHEN. आज हम वो शादी का वीडियो बता रहे हैं जो हमारा अधूरा रह गया था। यहाँ देखिए बंदाली फैमिली हमको वेलकम कर रही है। सुबह का वक्त है और शादी का दिन है। बहुत सारे मेहमान आ चुके हैं और उनके लिए बहुत अच्छा खाने का इंतज़ाम कर रहे हैं। ये खाने का ऐसा इंतज़ाम कर रहे हैं जैसे घर में ही खाना बन रहा हो, लेकिन ये एक जगह पे देखिए कितनी छोटी-छोटी रोटियां इतने मेहमानों के लिए बना रहे हैं। तकरीबन ये बता रहे हैं कि 10 किलो के आटे की रोटी ये बना रहे हैं और 2 से 3 लोग यहाँ पे रोटी में जुटे हुए हैं। खिलाएंगे जैसे हम घर में ही खाते हैं। जहाँ पे हमको खाना खिलाने वाले हैं वहाँ का ये किचन है और बहुत बड़ा सा किचन है। काफ़ी इंतज़ाम यहाँ पे पहले से ही करके रखे हैं। यहाँ ग्रेवी तैयार कर रहे हैं और यहाँ पे अंडे बहुत सारे रखे हुए हैं ताकि कोई तकलीफ़ किसी को ना हो, जिसको जैसा खाना है वैसा मिल जाता है। यह एक ग्रेवी तैयार कर रहे हैं जो अंडे का सालन बना रहे हैं। ये, ये ग्रेवी आम लोगों के लिए बनाई जा रही है और दूसरी तरफ और एक ग्रेवी छोटे तपेले में चढ़ाई गई है जो फीकी, अ, बनाएंगे, बिल्कुल भी मिर्च नहीं डलेगी। जो लोग मिर्च नहीं खाते हैं उनके लिए भी एक स्पेशल तैयारी की गई है ताकि किसी भी मेहमान आने वालों को तकलीफ़ ना होने पाए। इन्होंने एक बहुत अच्छा मसाला तैयार किया है, प्याज को पीस के रखा है और ये ग्रेवी उन्होंने तैयार करना शुरू कर दी है। ये अंडे की ग्रेवी बना रहे हैं और अच्छी तरह से ये तैयारी भी कर रहे हैं। मसाला बहुत सारा इन्होंने खुद पीसा है और खुद अपने हाथों से तैयार किया है। तो देखिए कितनी अच्छी, देखिए कितने अच्छे से बिना मिर्च का सालन बना रहे हैं ताकि किसी को भी कोई तकलीफ़ होने ना पाए। जो फीका खाने वाला है वो आसानी के साथ इस शादी में एंजॉय कर सकता है। अब यहाँ पे दाल भी तैयार हो गई है, फीकी दाल भी अलग से बनाए हैं और ये ग-, ये देखिए ये फीकी दाल अलग से बनाए हैं बिना मिर्च खाने वालों के लिए। गांव में देखिए कितने ख्याल रखने वाले लोग हैं। जो फीका खाता है, जो डायबिटीज़ पेशेंट है, जो ब्लड प्रेशर वाला है, उनके हर खाने का इंतज़ाम बेहतरीन तरीके से किया गया है। अंडे देखिए इन्होंने काट के रख लिए हैं ताकि उसको आसानी के साथ सर्व करने में इनको, आ, सहूलियत हो जाए। ये आलू इन्होंने फ्राई करके रखा है और फूल गोभी को भी फ्राई कर लिया है। सोचिए ये फ्राई करने के बाद अगर ग्रेवी बनाएंगे तो कितनी टेस्टी बनेगी। और बहुत सारे वटाने भी इन्होंने छील के रखा है।
और इसकी इन्होंने इनकी और इसकी ये ग्रेवी बनाने वाले हैं। और कोतमीर को इन्होंने बहुत अच्छे से काट के धो लिया है। प्याज यहाँ पे सफ़ेद खाने के लिए रखे हैं और कुछ लोग यहाँ पे देख रहे हैं आप जो मसाले की तैयारी कर रहे हैं, ये रात के खाने की तैयारी कर रहे हैं कुछ लोग मिलके। गांव में लोकल लेडीज़ को बुलाया जाता है जो हेल्प करने के लिए। मुंबई की तरह भटियारे को ऑर्डर दे के सुकून से नहीं बैठा जाता है, क्योंकि यहाँ मेहमान नवाजी का बहुत ज़्यादा ख्याल है, मेहमानों का बहुत ज़्यादा ख्याल करते हैं ताकि कोई भी बाहर से आने वाले मेहमान तकलीफ़ में ना आए और उनको ऐसा ना फील हो कि ये मैं नहीं खाता, ये मैं नहीं खाता। उनके लिए हर चीज़ सामने मिल जाती है जो उनको चाहिए और उनकी ख्वाहिश के बराबर ख्याल रखा जाता है कि इनको क्या खाना है। देखिए कितने अच्छे पुदीने के बंडल्स यहाँ पे हम देख रहे हैं और बहुत ही अच्छी पालक फ्रेश फ्रेश ऐसा बिल्कुल खेत है यहाँ इस इस गांव में आगे बहुत अच्छा खेत है, वहाँ से ये लोग कोतमीर, पुदीना और पालक और सब्जियाँ लाए हैं। और पुदीने को देखिए आप कितनी अच्छी कौली कौली पत्तियाँ नज़र आ रही है आपको। ये वो जगह है जहाँ पे हम सब मिलके खाना खाने वाले हैं। तीन औरतों को आप देख रहे हैं, इनका नाम है चांदनी खाला, आबिदा खाला और मदीना खाला। ये तीनों औरतें बहुत दिल से रोटियां बना रही है और बहुत छोटी-छोटी और मेहमानों के लिए बड़ी खुशी-खुशी ये रोटी बना रहे हैं। एक साइज़ की ये रोटी उतरते जा रही है। ये रेहाना आपा है जो किचन का काम बहुत अच्छे से संभाल लेते हैं और ये बहुत जगह पे शादियों का खाना बनाने जाते हैं। बहुत अच्छी अच्छी पर्सनालिटी के घर पे ये है ना आ, खाना बनाने जाते हैं और बहुत क्वांटिटी खाना बना लेते हैं। ये बता रहे हैं तकरीबन डेढ़ सौ दो सौ लोगों का खाना ये खुद अकेले तैयार कर देते हैं। शादियों में इनको बुलाया जाता है तीन दिन चार दिन और बहुत अच्छा अमाउंट भी इनको दिया जाता है। ये शाम का वक्त है, अभी दूल्हा आ रहा है तो उसकी खुशी में देखिए यहाँ पे बहुत फटाकड़े फोड़े जा रहे हैं। खुशियाँ इनके घर में बहुत अच्छी तरह से आई है और ऐसी खुशियाँ आई है कि बहुत मेहमानों के साथ ये खुशियाँ लेके आए हैं और बहुत ज़्यादा खुश है यहाँ के लोग। दूल्हे राजा आ गए हैं और आज का दिन दूल्हे राजा की पूरी फैमिली उनके साथ है और सारे भाई और दोस्त यहाँ पे बहुत खुशियों के साथ नारेबाजी कर रहे हैं और दूल्हा भी अंदर अंदर बड़ा खुशी मना रहा है। अब इस वक्त ये लोग अंदर मस्जिद में जा रहे हैं। मस्जिद में अब दूल्हे को कुरान के साए के नीचे से ले जाएंगे और निकाह में एंट्री करने के लिए उनको वहाँ बिठा दिया जाएगा। चलिए हम आ गए हैं लॉन में। निकाह तो हो चुका, अब शादी के माहौल बहुत ठंडी है और यहाँ देखिए आग जला के रखी गई है ताकि लोग सेक ले सके। ये स्टेज है जहाँ पे दूल्हा और दुल्हन खड़े हुए हैं और लोग उनसे मिल रहे हैं और सारे लोग बहुत खुशी-खुशी यहाँ पे आँख से अपने आप को ताप रहे हैं और गर्मी ले रहे हैं ताकि बहुत ठंडी है तो उसका मज़ा भी उठा रहे हैं। बहुत लोग हैं और बहुत लोग यहाँ जमा हैं, बच्चे भी बहुत अच्छे से खेल रहे हैं। ठंडी का टाइम है तो यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से कॉफ़ी का इंतज़ाम किया गया है, चाय का इंतज़ाम किया गया है और कुल्फ़ी भी बहुत मज़े की है। पान का भी काउंटर है यहाँ पे, बड़ों के लिए भी अलग से और बच्चों के लिए भी अलग से है पान का काउंटर, ताकि बच्चे सुपारी वगैरह ना खाए और उनके लिए भी अलग से इंतज़ाम किया गया है। देखिए बुफे लगा हुआ है यहाँ पे, फ्रेश रोटी उतार उतार के दिया जा रहा है ताकि ठंडी में लोग गर्म खाने का मज़ा ले सके। राइस है और बहुत सारी कुछ ग्रेवीज है और तवा, आ मुंबई की याद आ गई मुझे कि तवा का इंतज़ाम भी यहाँ किया गया है। ठंडी में अगर ऐसा गरम गरम खाना मिल जाए और वो भी तवा, तो फिर तो बहुत मज़ा आ जाती है। बहुत लजीज खाना है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। यहाँ पे बहुत सारे सैलड्स का इंतज़ाम किया गया है, बुफे लगा हुआ है, रोटियाँ हैं, पूरी है, दही वड़े हैं, बटर चिकन है और बहुत सारी बहुत सारी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद है कि, कि क्या खाए और क्या ना खाए। और गर्मा गर्म रबड़ी का भी इंतज़ाम किया गया है। देखिए गाजर का हलवा भी है, बहुत सारी चॉइस है हमारे लिए। देखिए यहाँ पे स्टेज में लोग मिल रहे हैं एक दूसरे से और बहुत खुशियाँ मना रहे हैं। बहुत सारे रिश्तेदार हमारे मौजूद हैं। हमारी तरफ से बंदा अली फैमिली को बहुत बहुत मुबारक हो और बहुत खुशियाँ नसीब हो इस फैमिली को। दूसरे दिन की सुबह हो गई है और हम लोग निकल गए हैं यहाँ से दूसरे गांव की तरफ जिसका नाम है ब्रह्मपुरी, जहाँ पे हमारे रिलेटिव रहते हैं। तो हमारा दिल चाहता है कि हम उनसे भी मिलते हुए जाएं क्योंकि दो घंटे ढाई घंटे का ही रन है, तो हम चाहते हैं कि उनसे भी हम मिल लें। ये जिस रूट से हम जा रहे हैं वो जंगल का एक रास्ता है जिसका नाम है ताड़ोबा जंगल। यहाँ बहुत सारे शेर मौजूद है, तो बहुत ही घना जंगल है यहाँ पे और बहुत ही मस्त मज़े के हैं। रास्ते पे जो है गाय और भैंस भी चल रही है बड़े मज़े से, बड़े सुकून के साथ, इनको कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं है। तो हमारी एंट्री हो गई है ब्रह्मपुरी में और ये गांव में बहुत बड़े बड़े बंगलो होते हैं और बहुत ही मज़े का ये घर बना हुआ है जो हमारे रिलेटिव का है।
और ये लोग वेलकम करने हमारे को बाहर तक चले आए। इनके घर के बाहर एक छोटा सा गार्डन बहुत ही खूबसूरत सा है और बहुत ही सुकून लगा हमको जब हम इनके घर में आए और बहुत ही आलीशान हमको इन्होंने दावत दी और बहुत ही अच्छी मेहमान नवाजी हमारी की है। हमने बाहर का सीन आपको दिखाया। मनी ट्री भी यहाँ पे मौजूद है बहुत ही। यहाँ पे हम आए हैं दूसरे घर पे जो ब्रह्मपुरी में हमारी फूफी का घर है। हमारे को उनसे ही तड़प थी मिलने की और हम बहुत बेचैन थे क्योंकि उनकी एज हो चुकी है, तो हम चाहते थे कि उनसे मुलाकात हमारी ज़रूर हो जाए। ये घर देखिए, इनका भी बहुत बड़ा सा घर है, दो गाड़ियाँ बाहर खड़ी है और हम एंट्री कर रहे हैं उनके घर में और उनसे मुलाकात के लिए हम जा रहे हैं। इनके घर में एक कुआं बना हुआ है जो पानी कुएं से ये लोग लेते हैं। गांव में इस तरह के कुएं बने होते हैं और मोटर से ये पानी को खींचा जाता है। बहुत एंजॉय किया इनके घर में और अब हम निकल गए हैं नागपुर के लिए और हम वापस मुंबई जा रहे हैं। तो और रास्ते में है, शाम का वक्त है, बस रात होने वाली है और हम पहुंच जाएंगे नागपुर स्टेशन। तो रात के आठ बज चुके हैं और बहुत कम टाइम है हमारी ट्रेन के लिए हमको पहुंचने का स्टेशन। नागपुर शहर में हम आ चुके हैं और नागपुर स्टेशन की तरफ हम बढ़ रहे हैं और हमारी ट्रेन का टाइम भी हो चुका है। सो अब हम अपने घर की तरफ बढ़ रहे हैं, हम अपने घर की तरफ जा रहे हैं जहां हमें सुकून और चैन मिलेगा आठ दिन बाद। सो हम अपने घर की तरफ निकल रहे हैं। Thank you very much.